नमस्कार, आप देख रहे हैं live lagatar. और जिस तरीके से कांग्रेस ने अपना दावा ज़रूर रखा था, मुख्यमंत्री से लगातार मुलाकात भी की थी और जिसके बाद मुख्यमंत्री दिल्ली भी गए थे सोनिया गांधी से मिलने के लिए, मगर आज जिस तरीके से JMM के प्रत्याशी को आज उतारा जा रहा है राज्यसभा चुनाव के लिए महुआ मांझी को, हम लोग जानते हैं कि आखिर क्या पूरा क्या कुछ मामला हुआ। सर, दिल्ली गए थे लेकिन क्या कुछ ही पूरा मामला है?
देखिए, जो दिल्ली में बात हुई थी और जितनी मुझे समझ है, जितनी मुझे जानकारी है, दोनों बातों में विरोधाभास नज़र आता है। फैसला उनका है, उन्होंने काफ़ी सोच समझ करके लिया होगा और जो उनका फैसला हो उनकी पार्टी के लिए है, उसमें हम बहुत कुछ नहीं कह सकते हैं। गठबंधन का फैसला होता तो अलग बात थी, उनकी पार्टी का फैसला है।
सर, जिस तरीके से उन्होंने आज कहा कि गठबंधन की ओर से JMM के तरफ से प्रत्याशी उतरेगा, तो उन्होंने सीधे तौर पे बताया कि गठबंधन के ही उम्मीदवार हैं।
बिल्कुल, अगर वो कह रहे हैं तो अच्छी बात है, वो उनकी तरफ से बातें कही जा रही है, सही है। अभी गठबंधन की जब सरकार चल रही है तो कोई भी बात हो रही है तो गठबंधन में हो रही है। लेकिन हम ऐसा मानते हैं कि जो जब भी कोई घोषणा होती है, जब भी कोई गठबंधन में निर्णय होता है तो सब लोग मिल कर के लेते हैं। उन्होंने अपना फैसला खुद से लिया है, झामुमो का फैसला है। अब आगे हमने अपने सारी बातों को प्रभारी से बता दिया है, उस पर जो फैसला होगा बताएंगे समय आने पर।
सर, क्या कुछ आगे और रहेगा, क्योंकि लगातार ये चीज़ें जो है वो सामने आ रही थी, क्या इससे कुछ तीसरा प्रत्याशी भी उतारने की तैयारी है?
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। ये तो सारी बातों की चर्चा व्यापक तौर पे की जाएगी और निश्चित रूप से सभी बातों को केंद्र बिंदु में रख करके फैसला लिया जाता है। राज्य है, राज्य की जनता है, विकास है, विकास की गति है, इन सारी बातों को हम लोग केंद्र बिंदु में रखते हैं। एक राज्यसभा सीट महत्वपूर्ण नहीं होता है, महत्वपूर्ण ये होता है कि जो भी फैसला हो वो सामूहिक हो।
सर, एक आखिरी सवाल रहेगा, जिस तरीके से आपने बताया कि अविनाश पांडे आ रहे हैं यहाँ पर, और क्या उसमें मुख्यमंत्री से भी मुलाकात होगी इस चीज़ को लेकर के?
अब ये तो आने पर तय होगा, हमारे विधायकगण, हमारे नेतागण क्या कहते हैं, उसके बाद हम लोग सारी बातों पर चर्चा करके तब देखेंगे क्या करना है।
तो ये थे हमारे साथ राजेश ठाकुर जी, जिन्होंने सीधे तौर पे सारी चीज़ों को बता दिया है कि तीसरा प्रत्याशी को जहाँ तक अगर होगा तो यहाँ पर सारी चीज़ों को स्पष्ट किया जाएगा। कल जिस तरीके से प्रभारी आ रहे हैं अविनाश पांडे, उसके बाद सारी चीज़ों को स्पष्ट रूप से रखा जाएगा और विधायकों के साथ बैठक के बाद सारी चीज़ों को यहाँ पर सभी लोगों के बीच में लाया जाएगा। इसी के साथ देखते रहिए live lagatar. Ranchi से मैं पूजा, नमस्कार।
न्यूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे lagatar.in के साथ।